हेलो गाईज, विल्कम बेक टो मैं चैनल रिवाइन उटूबर दोस्तों आज आप लोगों को बताने वोला हूँ कि इलेक्ट्रिक बिजनस में किस समान पे कितना पर्षेंड की बचत होती है या अवरेज मान लेजा कि टोटल अगर अवरेज निकाला जाए हर समान का तो कितना पर्षेंड जो है इलेक्ट्रिक स्वाप में जो है प्रॉफिट है इसके पहले जो है अवरेज डेली सेल जो है मैं आपको वीडियो बनाग बताई चुका हूँ तो इस टॉफिक पर भी बहुत सारे रोगों का कमेंट आ सारा था rights तो मैं कहाे यार इसको भी है आज बताई देते हैं को तो बहुत जादा इदर उदर की बाते नहीं करेंगे टॉपिक पर आएंगे कम समय में आपको जादा जानकारी देने कोशिज करेंगे लेकिन अगर आप इलेक्ट्रिक बिजनस से जो है जुड़े हुए हैं और इसी तरह से जो है नई नई जानकारी जो है आप चाहते हैं ही है तब आप लाइक ज़रूर कर दीजेगा तो चलिए ज्यादा इदर तक की बाते ना करते को सीधे पॉइंट पर आते हैं तो दोस्तों सबसे पहले जो है अगर बात किया जाए इलेक्ट्रिक स्वाप में जो है अविरेज कि प्रॉफिट की मार्जिंग की तो सबसे पहली चीज कि हर समान पे अलग अलग मार्जिंग होता है ठीक है किसी समान पे एक परसेंट भी बसता है किसी समान पे जो है दो परसेंट बसता है किसी समान पे चार परसेंट बसता किसी समान पे पांच परसेंट बसता और किसी समान पे जो है पचास परसेंट भी बस किसी समान पर जो है 100 पर्शेंड भी बसता है वह समान के उपर डिपेंड है कि समान किस टाइप का है अगर आपको इलेक्ट्रिक बिजनस कर रहे होंगे मतलब अगर आपकी है जिनकी नहीं है वो तो भी नहीं समझ पाएंगे कि यार ऐसा कैसे हो सकता कि 100% बच जाए 50% बच जाए यह सही है कुछ का मैं उधारण भी दूँगा नाम नहीं लूँगा लेकिन किसी चीज का कि किस समान पर जो है कितना प्रॉफिट हो रहा है एक अंदाजा जो है मतलब आपको गेस करने के लिए बताऊंगा जिनकी फॉप है वह तो जो समझ जाएंगे जिनकी फॉप नहीं है वह लोग जो है जब आप स्वाप करेंगे तो आपको समझ में आने लगेगा कि नाम भी कुछ चीज़ों का ले सकते हैं इसा नहीं है जिनका जो है एकदम आम रेट होता है तो उधारण की तोर पर सबसे ज्यादा जो है जो मतलब चीज़ बिक्री में आती है अगर देखा जाए जो डेली डेली बिक्री में आप लेडी बल्व का ले लीजिए आप लेडी बल्व परिजेंट टाइम की खरीद की बात छोड़ दीजिए पहले जो है हम लोग खरीदते कितने हम थे साथ में बेशते कितने हम थे अपने मांखी में बात बता रहा हूं सत्तर में अब आप जोड़ लीजिए कि लीडी पर आपको कितना परशेंट बचा कम से कम मान के चलिए सत्तर से अठारा परशेंट जो बचा है अब देखने हम तो दसी रुपय लग रहा लेकिन एक परसेंटेज अगर निकालने आप कोई ऐसी भी जो है चीज आती है जो आप खरीद परशेंटेज निकाल लेजिए कि कितना परसेंट जो है आपका उस पर बना कोई कोई समान ऐसा है कि आप खरीदते हैं जो है सीधे पचास का बेचते उसको सोग का अब उस पर कितना बचात हुआ सीधे जो पचास परसेंट आ गया लेकिन वो समान को पर डिपेंड है कि किस तरक समान है और कुछ समान ऐसा है कि 10 रुपया खरीदते हैं तो उसको 11 रुपय भी बेचना पड़ता अगर 11 रुपय भी बेचे तब भी परसेंटेज आपका ठीक ठाक आया अब कल्कुलेटर लेकर नहीं बेटाओं कि सारे का बत अगर उसके बाद से कागज में देख देखे जो आपको बताऊं ऐसा कुछ नहीं जो रियल है कुछ समान आप सो का खरीदते हैं 110 में बेच देते हैं 10 परसेंट जो उसको मारजी होगी सीदे साव का खरीद है 110 में बेचे कोई जो है 90 का खरीद के 120 में बेच रहे हैं अब उ आइटम का औरेज निकाला जाए तो हमें लगता है कि कम से कम जो है 50 परसेंट से एवा भी जो है जाएगा प्रॉफिट हम लोग मार कहाते हैं यह सबसे बड़ी बात है यह भी समझने की बात है यह तो आपको समझ में आ गया 50 पलस में जा सकते हैं ठीक है वह आपके मार्के स acontece है कि आपके मार्केट कैसी है वहां पे जो सेल कैसी है फिक है बहुत जादाろ कंपडी सबसे हैं तो सारे कमेंट करते हैं तो उनके यह समय से में लगता है कि Neptune USD 2 बी जो हो बचा लेता होंगे है अब जहां जो लोग कमधिन हैं जहाँ पर यहां बहुत पर्सेंट हैं तो व किसी का 5% किसी का 30% अगर सब औरेज निकालेंगे हम लोग को कि जो प्रॉफिट है वो मारी कहां जाती है अब यह समझने की बात है हमारे एक भाई ने अभी कमेंड किया उनका नाम मुझे याद नहीं है इसी वीडियो मैं बता देना चाहता हूं कि बोलना है कि एक साल हो गया दुकान खोले हुए सेल बहुत कम है तो सेल तो भाई सबकी कम है इस समय मार्केट जो ठंडा ही चला सेल उठे की जो है मानके चलिए नवरातर से आपकी जो है बिजनस उठेगा कि रेंट रुन का जो है 55 रुपया है उसके बाद से बोलना है कि लोग आते हैं उधार लेके चले जाते हैं मतलब आते हैं उधार लेके जाते हैं पैसा भी नहीं देते हैं और फिर आते भी नहीं है दुकंदार यहीं जाके मार्का जाता है अब जो उसका 50% प्रॉफिट थ उसमें से 30 परसेंट जो उधार वाले लेकर निकल ली तीस परसेंट 40 परसेंट कुछ लोग जो है बड़े जो नए ने रहते हैं उनको जानकारी नहीं रहती है वह 50-60 क्या 100 परसेंट वह जो है प्रॉफिट 50 परसेंट दीए उसके पास 50 परसेंट अपना पूजी भी दे देत मतलब वो लॉक्स में हो जाते हैं अगर वो कल्कुलेशन करेंगे तो तो मैं एक वीडियो जो बहुत पहले बनाये था उधार के उपर कि नए दुकंदार जो है इन चीजों से बचे उधार वो बिल्कुल नदे नए हो चाहे पुराने हो और उधार इतना ही दें कि मतलब ए अगर वो नहीं भी देगा तो आपकी पूजी नहीं डूबेगा लेकिन होता क्या है कि नए जो दुकंदार कस्टमर बनाने के चकर में वो पूरा पूरा उधार दे देते हैं तो प्रॉफिट तो गया ही प्रॉफिट के साथ साथ उनकी पूजी भी चली गए तो जहां प्रॉफिट होना था वहां लॉट हो गया कई बार ऐसा होता है पूरे दिन आप जो है दो हजार तीने जार के बिजनस किये एक एक बार साम में कोई आया पांच जार रुपया को उधार लिके चला गया अब आपकी जितनी जो है दिन बर की प्रॉफिट थी वो सारी जो है पूजी के साथ उधार में चली गई तो ऐसे कंडिशन में जो है हमारी दुकान जो कहीं के प्रॉफिट में नहीं दिखती फिर लॉस में दिखने लगता है बाकी कहीं से ऐसा नहीं है कि इसमें जो है इस बिजनस में भले ही कंपडिशन है लेकिन फिर भी जो है हर आइटम पर कंपडिशन नहीं होता कुछ आइट प्राइन में ऐसे आइटम है जिन में जो है कमपटीशन नहीं है और मतलब एक अच्छे जो है प्रॉपिट पे परसेंटेज पे मतलब कि अच्छेल होता है और बचात होती है कि अब बस दो मिलट्ट तो दोस्तो कस्टमर आ गए थे और जब माइन डाइवर्ट हो जाता है तो फिर बहुत बातें ने कर पाएंगे वह इसे भी छोट ही वीडियो बनाने कोसिस किया तो फिर भी लंबी बहोगे तो अब जो है मेरी एक ही आप लोगों से अपील है या नए दुकंदार हो या पुर संबंद बहुत अच्छा है जहां से मतलब यह है कि मैं मेरा पैसा लेकि यह जो हजम ने कर पाएंगे इसे पैसा मैं निकाल लूगा ठीक है किसी ने किसी जरीये से सिस्टम बनाके निकल जाएगा तो उन्हीं लोगों को बस उधार देता हूं बाकि जो है लोगों कोई उध करेंगे लेकिन उसी में से जो है बहुत सारे ऐसे हैं अगर आप उधार दे दिये तो फिर वह कभी नहीं आपके वहाएंगे मुड़के और इस तरह से तमाम लोगों के साथ होता होगा कमेंट आप सभी लोग जो हर टौपिक पर करके ज़रूरु कमेंट करने में जाता क्या है यार गूड नाइस यह सब भी तो लिख सकते हैं अगर बहुत लंबा नहीं लिखना चाहते हैं कमेंट किया करिया और लाइक भी होना चाहिए कि जब लाइप वगएर आप लोगों की मेरी बाते समझ में आ रही अच्छी लग रही है तो मैं भी वीडियो बनाता हो बीच को जो है एंड करेंगे लेकिन एंड करने इस पहले हमें था की तरह से लाश्ट में जो भी कहते आयों कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब ने कि चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बेल एकम को दबाना आप बिल्कुल न भूलिए मिलते हैं इसी त करेंगे पहले हमें टारी कर अषा आपटाल करेंगे एंड को अभी कि तरह से लेए अगर मिलते हैं रहीं हमें वी कर आप चैनल को सब्सक्राइब